हलो प्रेंद्स, वल्कम टू वेस्टेवस्टे, आज वेस्टेवस्टे मैं मैं बात करने वाली हूं, हम सबी के घरों में पढ़ी दियों कुछ इस तरह की वेस्ट फूटवाल के बारे हुआ जो हम सबी के घरों में बच्चे खेलती ही हैं और जब यह पंक्शर हो जाती तो हम इनको उठाके फेक देते हैं तो चलिए आज हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग इस फुट वाल को अपने घर में अच्छा सा अच्छे से इसको यूटिलाइज करें और मुझे पूरी उमीद है कि मेरा ये आइडिया देखने के बाद आप लोग जरूर कुछ इस तरह से प्लांटर और उसके लिए मुझे इसको बीच से काटना होगा तो इसको मैं डिवाइट कर लेती हूं और मैं इसको इक्वली डिवाइट नहीं कर लेती हूं क्योंकि मुझे दोनों प्लांटर इक्वली साइज के नहीं चाहिए मुझे एक थोड़ा सा पाड़ा चाहिए और एक थोड़ा सा छोटा आप जोए तो इसको equally divide कर सकते हैं और अगर छोटा या बढ़ा अगर मेरे जैसा कुछ आई तो उसी साब से अपनी साब से इसको कट करें यह मैंने प्लास्टिक के छोटे-छोटे से दो कंटेनर डिस्पोजल जो हमारे बाहर से आती ही रहते हैं जो भी हम कोई सामान मंगाते हैं उसी को मैं इसको यूज करूंगी इसका इस्टेंड बनानी के लिए और उस पर मैं यह ट्रेनशोर बना लिया हूँ अब इसको मैं लो यह दो नो मेरे पीस होँए कटके बिल्कुट गया है और मैं जूकि मेरे फुटवाल का बेस कलर ग्रीन और ब्लैक है और इसको मुझे अज एस्टेंड यूज करना है तो इसको भी मैं ब्लैक कलर दूंगी जिससे कि मेरे फुटवाल के कलर के साथ मैं चोज़ए अब मुझ इसमें नीचे ड्रेनेशोल भी बनाने पड़ेंगे क्योंकि मैं इसमें लगाने जा रही हूं अपना प्लांट इसमें मैं अपने कोलियस के और गंदुला का प्लांट लगाऊंगी और आप देखें कोलियस हम कितनी आसानी से लगा सकतें और इसको मैं अज़े स्टेंड यूज करूँगी इसमें मैं हॉट ग्लुगन की मतद़ से इसको फुट वाल इसमें चिपका दूँगी और यह आराम से चिपक जाएगा थोड़ा से नीचे के साइड से भी चारू तरप से लगा दें जिससे की अच्छे से फिक्स हो जाए यह देखिए कुछ इस पर एक बनके तयार होगी और बस इसी तरह से हम अपना दूसरा पीस भी तयार करेंगी अब यह दो हमारे प्लांटर हो गए बिल्कुल रेडी प्लांट लगाने के लिए अब इसमें अपना कोई भी मंचा प्लांट लगाए इस छोटी से प्लांटर में मैं अपना लगाने जा रही हूँ कैंडिला और इसमें बड़े वाले में मैं लगाऊंगी कोलियस मेरे पास कई करेके कोलियस हैं कई कलर्स के और उन सबों से मैंने एक एक कटिंग काटी हुई है यह मैंने लगबाग पाच से छेंज की कटिंग काटी हुई है और कटिंग से यह होद आसानी से ग्रो होता है यह मैंने एक महीना पहले कटिंग लगाई थी और इसमें कितनी सारी रूट सागे है और यह सारी एक कटिंग ही है और आराम से एक महीने बाद यह अच्छे से ग्रो हो जाएंगी सारी कटिंग्स और यह देखिए यह मैंने इसमें पूरे चार कलर के मैंने कोलियस लगा है और यह मेरे घर में ही बिल्कुल फ्री के एक तरह से आप कह सकते हैं फ्री के हमारे यह प्लांटर हो गए बनके बिल्कुल तयार तो मुझे पूरी उमीद है कि आपको भी यह जरूर पसंद चोटे-चोटे से खुबसूरा से प्लांटर जो कि हमारे फ्री में ही बनके तायर हो जाएंगे और यह देखिए मैंने पहले भी बिनाई वे तो इसमें मैंने नीचे इस्टेंड नहीं लगाया हूँ है सिंपली मैंने फुट वॉल काटके और चुकिए वाइट कलर की और आपको भी अगर अच्छे लगें तो आप भी कुछ इसी तरह से अपने फुट वाल को यूज करें और कुछ इसी तरह से अपने खुबसूरा से प्लांटर बनाए और बस वीडियो गर अच्छा लगा हो तो थोड़े से लाइक और कॉमेंट्स भी शेयर करें और वीडि झाले